हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम क्लास सेकंड के विषय पर्यावरण अध्ययन के कार्यपत्रक 6 को सॉल्व करेंगे, जो कि उत्तरी दिल्ली नगर निगम के द्वारा दिया गया है। बच्चों, आपके इस कार्यपत्रक का टॉपिक है हमारे त्यौहार। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन है बच्चों, सही उत्तर का चयन कीजिए। दिवाली का त्यौहार कब मनाया जाता है? बच्चों, यहाँ पर ऑप्शंस हैं कार्तिक अमावस्या को, कार्तिक पूर्णिमा को, इनमें से कोई नहीं। तो कब मनाया जाता है? कार्तिक अमावस्या को, पहला ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है दशहरा उत्सव। उत्सव कहते हैं त्योहार को, किस प्रतीक के रूप में मनाया जाता है? ऑप्शंस हैं रावण पर राम की विजय हुई थी, या फिर बुराई पर अच्छाई की जीत के रूप में, या दोनों। तो बच्चों, इसमें जो थर्ड ऑप्शन है दोनों, क्योंकि दोनों ही बातें सही हैं, तो थर्ड ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है ईद के लिए पकाया जाने वाला विशेष व्यंजन कौन सा है? तो बच्चों, ईद पर कौन सा व्यंजन पकाया जाता है? सेवैयाँ। नेक्स्ट है होली का त्यौहार है रंगों का, प्रकाश का, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन है रंगों का, क्योंकि होली रंगों का त्यौहार है। नेक्स्ट है क्रिसमस को किस रूप में मनाया जाता है? तो बच्चों, किस रूप में मनाया जाता है? ऑप्शंस हैं सिख गुरु के जन्मदिन के रूप में, ईसा मसीह के जन्मदिन के रूप में, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों, इसमें सही ऑप्शन है सेकंड, ईसा मसीह के जन्मदिन के रूप में। त्योहार का समय होता है, कैसा होता है? उदासी का, गंभीरता का, या फिर खुशी का? तो बच्चों, ऑप्शन थर्ड जो है वो सही है, त्योहार का समय खुशी का होता है। क्रिसमस पर बच्चों का मानना है कि क्या मानते हैं बच्चों? सांता क्लॉज उपहार लाएंगे, लोग रंगों से खेलेंगे, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों, फर्स्ट ऑप्शन जो है वो सही है कि सांता क्लॉज जो है वो उपहार लाएंगे। अब है बच्चों उचित मिलान की। फर्स्ट है बच्चों यहाँ पर ओणम। ओणम का त्यौहार कहाँ पर सेलिब्रेट किया जाता है? केरल में। इस पर नावों को आप यह देख सकते हैं, जो नौका है इन्हें सजाया जाता है और इनकी रेस की जाती है। नेक्स्ट है लोहड़ी का त्यौहार। तो बच्चों, आप यहाँ इस चित्र में देख रहे हैं लोहड़ी का त्यौहार पंजाब में मनाया जाता है। नेक्स्ट है दिवाली। दिवाली पर घर को सजाते हैं दियों से, लाइट से। उसके बाद है बच्चों क्रिसमस। क्रिसमस का त्यौहार आप यहाँ देख सकते हैं, ये सांता क्लॉज हैं, बच्चे हैं जो बच्चों को गिफ्ट दे रहे हैं। नेक्स्ट कौन सा फेस्टिवल है? ईद। तो ईद पर आप यहाँ देख सकते हैं बच्चे एक दूसरे को गले लगा रहे हैं।
अब है सही या गलत कथन का चयन कीजिए। यहाँ पर बच्चों हमें बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही है और कौन सा गलत है। फर्स्ट है बच्चों, दीपावली रंगों का त्यौहार है। तो बच्चों रंगों का त्यौहार होली होता है, दीपावली प्रकाश का त्यौहार है। तो बच्चों ये गलत है। नेक्स्ट है, ओणम पर सांपों की नौका दौड़ आयोजित की जाती है। तो बच्चों सही है। नेक्स्ट है, लंगर प्रतिदिन परोसा जाता है। तो बच्चों ये गलत है क्योंकि लंगर किसी विशेष दिन पर ही परोसा जाता है। नेक्स्ट है, क्रिसमस ईसाइयों द्वारा मनाया जाता है। तो बच्चों सही है, इसे क्रिश्चियन लोग ही सेलिब्रेट करते हैं। नेक्स्ट है, ओणम केरल में मनाया जाने वाला एक त्यौहार है। तो बच्चों हाँ ये सही है, इसे केरल में ही मनाया जाता है। नेक्स्ट है, बिहू असम का त्यौहार है। तो बच्चों ये बात भी सही है, बिहू को असम में ही सेलिब्रेट किया जाता है। पोंगल केरल में मनाया जाता है। तो बच्चों ये गलत है क्योंकि पोंगल को तमिलनाडु में सेलिब्रेट किया जाता है। अब है जीवन कौशल, सामुदायिक स्वच्छता। हमारे आसपास का वातावरण हमें स्वस्थ रखने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। हम सब एक पड़ोस या समुदाय में रहते हैं। हमारे आसपास की स्वच्छता की स्थिति हमारे स्वास्थ्य को प्रभावित करती है। इसीलिए व्यक्तिगत स्वच्छता के साथ साथ स्वच्छ और स्वस्थ परिवेश को बढ़ावा देने में योगदान करना हमारी जिम्मेदारी है। अब बच्चों यहाँ पर कुछ पिक्चर्स हैं। तो बच्चों यहाँ पर फर्स्ट पिक्चर में आप देख सकते हैं जो लड़का है वो कचरे को डस्टबिन में डाल रहा है। तो हमें जो भी कूड़ा होता है, कचरा होता है, उसे डस्टबिन में डालना चाहिए। बच्चे अब इस पिक्चर में देख सकते हैं कि यहाँ पर बच्चे पानी से कचरा उठाकर भर रहे हैं। तो हमें कभी भी पानी में कचरा नहीं डालना चाहिए। कचरा डालने से पानी प्रदूषित हो जाता है, गंदा हो जाता है। अब बच्चे यहाँ पर देख सकते हैं तीसरी पिक्चर में यहाँ पर ये बच्चे कचरे से जो प्लास्टिक का सामान है, बॉटल आदि हैं, इन्हें अलग डाल रहे हैं। तो हमें कभी भी कचरा डालते समय बॉटल को कचरे में नहीं डालना चाहिए। जो भी प्लास्टिक के सामान होते हैं उस कचरे को अलग रखना चाहिए। अब बच्चों आप देखेंगे चौथी पिक्चर। बच्चे यदि हम साफ सफाई रखेंगे, अपने पर्यावरण को, वातावरण को साफ रखेंगे तो हमारा पर्यावरण साफ रहेगा, बीमारियां नहीं होंगी और हम भी स्वस्थ रहेंगे। इसीलिए सभी को अपने आसपास, घर में सभी जगह सफाई करनी चाहिए। अब है बच्चों संस्कार शाला, छोटी छोटी पर बड़ी बातें। जिस व्यक्ति ने कभी गलती नहीं की उसने कभी कुछ नया करने की कोशिश नहीं की। किसने कहा है? अल्बर्ट आइंस्टीन ने। खाना पीना, आज खाने पीने में है वेजिटेबल सैंडविच बनाकर खाएंगे आप। गतिविधि है मसालों की खुशबू से उनकी पहचान करना सीखेंगे। खेल, हम सब में कौन ऊंचा कूदे।
दैनिक दिनचर्या। निम्नलिखित आदतों को अपनी दिनचर्या में शामिल करें। अपने माता-पिता का अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। अपने दांतों को दिन में दो बार ब्रश करें। प्रतिदिन स्नान करें। खूब पानी पिएं और संतुलित आहार लें। अपने चेहरे को छूने से बचें और अपने हाथों को बार-बार धोएं। अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। बच्चों, यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.